नमस्कार इस फिडियो में हम लोग बिजया डाइगनस्टिक आइपियो के बारे में जानेंगे जिसका आइपियो ओपे धोने बाला है फार्स सेप्टेमबर से तो यह आइपियो आपको मिल जाएगा स्टेप से सिक्यूरिटी से आप स्टॉक्स डिमैट एंड ट्रेडिंग का शॉप्टर मोबाइल एप्लिकेशन से तो मोबाइल से आप यह आइपियो के लिए एप्लाई कर सकते हो आप अगर डिमैट अगाउंट नहीं है तो डिमैट अगर आप स्टॉक्स में फ्री में मिल रहा है और जब आप आइपियो खरितते हो कोई भी इक्विटी सेर्स खरि जाएगा तो बोथ से सेक्रिटी एन आप स्टॉक्स का जो डिमैट अकाउंट ओपेनिंग का टेडिंग अपन ओपेनिंग का लिंक आपको दोनों मिल जाएगा टेयर डेस्क्रिप्शन बॉक्स में तो वहाँ पर आप अप्लाई क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं बहुत ही स दोकुमेंट आपको ओनलाइन आपको अपलोट करना परेगा फिर आपका डिमैट अकाउंट ओपेन हो जाएगा बहुत ही आशान तरीके से ठीक है तो चलते शुरू करते बिजाए डागेनिस्टिक आइप्यों के बारे में और भी डीटल समलक चान लेते हैं तो 1 सेप्टे इसका जो देखिए फेस वैल्यू है 10 रूपिस पर शेर है ठीक है इसका जो प्राइस बैंट रखा गया है पर शेर का वह है 522 रूपिस से 531 पर शेर ठीक है तो आपको 531 आपको काटफ प्राइस लगाना है ये बोथ BAC और NSC में इसका लिस्टिंग होगा और इसका देखि रहता है ठीक है और भी हम लोग डीटल्स देख लेंगे तो देखिए बीजाय डाइगनिस्टिक का जो IPO मार्केल लॉट है वो चारना बहुत ही जोड़ी है आप अगर एपलाइ करना चाहते हो तो तो एक लॉट में बीजाय डाइगनिस्टिक शेर का 28 रहेगा ठीक है एक ल अब 13 लॉट एपलाइ कर सकते हो इफ यह रिटल इन्वेस्टर्स तो मैक्सिमम अमाउंट जो आपका खर्चा होगा एपलाइ करने के लिए वो होगा आपका 1,93,284 रुपिस ठीक है 1,93,284 रुपिस का ठीक है अभी हम लोग और भी डिटल्स देख लेते हैं इसके बारे में यह इस इस आईपियो के बारे में तो बिजाय डाइगनिस्टिक का जो आईपियो है यह इसका प्राइस बेंड अनॉंसमेंट हुआ है 25 अगस्ट को ठीक है और इसका जो एंकर इन्वेस्टर्स अलोट्मेंट है 31 अगस्ट को अच्छा आईपियो ओपें डेट है जैसे मैंने आपको बाता है 1 सेप्टेंबर और 3 सेप्टेंबर को क्लोज हो जाएगा अलोट्मेंट इसका होगा 8 सेप्टेंबर को ठीक है 8 सेप्टेंबर को पता चलेगा कि आपको अलोट्मेंट शेर्स हुआ है कि नहीं हुआ है इसका बिजाई बिजाया डाइगनेस्टिक जो है एक आपका डाइगनेस्टिक सेंटर है मेली इन साउथ इंडिया में इसका बह तो आइससी ही डाइगनुस्टिक यहां पर टेस्ट यहां पर परफॉम्च किया जाता है ठीक है तो रिफंड्स अगर आपको बेसिक अलॉट मेंट 8 सेप्टेंबर को अगर आपको अलॉटमेंट हुआ ठीक है अगर नहीं मिलता है तो आपको पूरा मैंने आपको बताया जो इसका जो प्राइस है 533 रुपेस आई पेओ का एक एक शेर का तो यह उम्मीद का जा रहा है पेडिक्शन का जा रहा है जब भी लिस्टिंग होगा बिजायर आइगनिस्टिक आइपयो का तो 620 पर लिस्टिंग हो सकता है तो लगबग आपको 100 पर शेर आपको गेन देखने के लिए मिल सकता है बिजायर आइगनिस्टिक का जो आईपयो जीम्प प्राइस है तो यहां पर देख सकते हो 35 रुपेस बड़ यहां पर आजका रेट है यह 35 रुपेस यहां से यह इंक्रीस होने का चांसे से बिजायर तो इन आप स्टॉक्स ठीक है दोनों में आप एपलाई कर सकते हैं दोनों में आईपयो खाईदने के लिए बिल्कुल कोई पैसा नहीं लगता है हाला कि दीमैट आकाउंट अगर आप ओपन करते हो एस्टेपसी के साथ तो वहां पे कुछ चार्जस है ठीक है बट अगर आ एस्टेपसी को छोड़के अगर आप आप स्टॉक्स में ओपन करना चाहते हो तो बिल्कुल हो फ्री है आप स्टॉक्स बिल्कुल फ्री में डीमैट अकान ओपन हो जाता है और आप स्टॉक्स में आपका इक्विटी डेलिवारी चार्जस भी 0 है कोई आपको चार्जस नह और इंटर डेयमे 0.10 फासन है तो यह स्टेप सेक्रीटी थोड़ा सा कॉस्लिय कास्टली है काफी सारे वीवास ने मुझे पोला है कि सेर्ड़ी इसे ऍप सेक्रीटी से बहुत कॉस्ली तो आप अगर इस्टेफ सेक्रीटी के छोड़के अबस टॉक्स में lieकाउंट ना चाहते सब्सक्राइब आपको आपको अपलोट करना परेगा फिर आपका एक शॉट मोबाइल से फोटो लेना परेगा एक फोटो लेना परेगा आपको सिर्ट पोलना है है my name is ABC and I want to open my trading account in upstocks steps में भी ऐसा कुछ हो सकता है तो आपको details जैसे आप step follow करेंगे online आपको फथा चल जाएगा आपका आधार के साद mobile link होना बहुत ही जोड़ी है कि वहाँ पे आपका आधार e-sign बोलके option होता है वहाँ पे का OTP आता है तो फिर आपको e-sign हो जाएगा ठीक है तो यह आपका अंड जो हमारे जो central government का जो डॉक central document का जो वहाँ पे repository है वहाँ पर भी आपको e-sign करना होता है ठीक है डीजी लोकर बोलते इसको तो टीजी लोकर में भी आपका साइन करके वहाँ पे e-signature करना है इस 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 इन दे सेंस आपका मोबाइल में कोटी पे आएगा उस ओटीप्य को डालना है फिर आपका बिल्कुल रेडी हो जाएगा फिले उहां से आप उपेन होने का बात आप IPO कर सकते हो आप equity में टेडिंग कर सकते हो आप intraday आप trading कर सकते हो आप gold में नवेस कर सकते है आप mutual फन कर सकते है आप SIB कर सकते हैं स्टोक्स से काफी सब्सक्राइब का आपके लिए ओपन हो जाता है तो इस गुट तो हैब यूर ओन डी मैट सबको हेल्थ केर में आपी बहुत इंवेस्टमेंट देखने के लिए मिल रहा है और आगर जिने में चलके भी हेल्थ केर एक एक सेक्टर है जहां पर आपका बहुत पोटेंशल रहता है ठीक है तो डागनिस्टिक हेल्थ केर सेंटर में यू कैन बाई इस आई प्यो एंड सेप्टमबर को यहां पर देखिए डेट है 14 सेप्टमबर के जब लिस्टिंग होगा यहां पर आप लिस्टिंग के डेट आप वहां पर सेल करके आप बुकिंग प्रॉफिट कर सकते हो ठीक है तो 533 का आई प्यो आप खरीद रहे हो अगर माली जे 620 में इसका चाहे ओ जिरोदा है काऊ चाहो एस्टेप्स है आप स्टॉक से अंजल वोकिंग है कहीं भी आई प्योई अप्लाइ करने के लिए कोई ब्रोकर चारज नहीं लगता है ठीक है बाट जैसे जिरोदा एनस्टेप्सी सिक्रूइटी बहुत पॉकुलर हो चुका है इसका shares by sell कर सकते हो बहुत ही आशान एक software है तो यहाँ पर ज्यादा complication नहीं है तो इसलिए मैं आप stocks को suggest करूंगा but you can open it with anyone Zeroda and estate securities के साथ भी आप open कर सकते हो it is up to you तो hopefully video को अच्छा लगा है आपको Vijaya Diagnostics Center के बारे में IPO के बारे में पता चल गया है तो comment section में लिखके आप बता सकते हो कि if you are going to apply for this IPO or not और आपका किया solution है कुछ भी है तो query है question है तो आप comment section में जरूर लिखके बोलिए और वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर दिजेगा फर्स्टेम चैनल में विजिट कर देखके आपसे request है कि please subscribe to this channel and support क्योंकि इसमें बहुत encourage मिलता है वीडियो और भी बनाने के लिए thanks for watching मिलते ऐसे informative वीडियो के लिए next video thank you